ishwar allah tere jahan mein नफ़रत क्यों है, जंग है क्यों, तेरा दिल तो इतना बड़ा है, इंसान का दिल तंग है क्यों। आपने ये गीत सुना, लेकिन धर्म के नाम पर नफ़रत को सदियों से, सालों सालों से आगे लाकर उस नफ़रत में ही इंसान के बीच में दूरियां बनाने की लगातार कोशिश हो रही है। हमारे पूर्वजों ने 500 साल पहले क्या किया, 1000 साल पहले क्या किया, अब वो बातें लेकर आज हमारी आज की पीढ़ी में और आने वाली पीढ़ियों में नफ़रत फैलाने का एक सिलसिला शुरू है। इस नफ़रत को ख़त्म करने के लिए जब हमने आज़ादी की लड़ाई लड़ी और आज़ादी की लड़ाई लड़ने के बाद जब ये भारत देश बना, उसके पहले तक ये देश का अलग-अलग हज़ारों राजाओं का देश था। तब वह ब्रिटिश आए और उन्होंने उस पर राज किया। हमने आज़ादी के संघर्ष किया और जो आज़ादी मिली उसके बाद हमने फैसला किया कि एक संविधान होगा हमारा और हम आगे का रास्ता कैसे बनाएंगे, आगे इस देश को कैसे मजबूत बनाएंगे, आगे इस देश को एक साथ कैसे लेकर चलेंगे, इसका एक फैसला लिया गया और ये संविधान बनाया गया। लेकिन आज भी इस हजारों साल पहले किस क्या हुआ था, किसने किसके मंदिर को तोड़ा था, किसने किसके मस्जिद को तोड़ा था और वो राजाओं ने किस लिए क्या किया था, उन बातों को लेकर आज नफ़रत फैलाने का काम जो चल रहा है उसका हम लगातार भुगत रहे हैं। हमने देखा है कि babri masjid, राम जन्मभूमि, इस विवाद को आगे बढ़ाया गया, उसमें चिंगारी लगाई गई और पूरे देश में हिंसा फैलाई गई और वो हिंसा की बलि दोनों ही समाज के लोग हुए और इस देश को एक विकास के रास्ते पर जो लेके जाना चाहिए था वो नफ़रत के रास्ते पर हम ले गए। babri masjid तोड़ी गई और दंगे कराए गए और एक पार्टी जो babri masjid तोड़ने के लिए जवाबदार थी वो सत्ता में आ गई। आरएसएस ने जो नफ़रत के बीज 100 साल पहले बोए थे कि अलग से हिंदू राष्ट्र होना चाहिए और hindu muslim को डिवाइड करने का, उनके बीच में भेदभाव करने का एक नफ़रत का बीज उन्होंने बोया था। उस बीज की वजह से भारत की आज़ादी के टाइम पे भी टुकड़े हुए और आज भी ये देश को तोड़ने में और नफ़रत की राजनीति करने में लगे हुए हैं। babri masjid का टूटना, पूरे देश में शांति बहाल करने के नाम पर अयोध्या के केस में सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया। उसने ये माना कि जहाँ पर babri masjid थी वहाँ पर राम जन्मभूमि के कोई अवशेष नहीं मिले। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी माना कि उस मस्जिद के अंदर रामलला को गैर कानूनी रूप से रखा गया था। सुप्रीम कोर्ट ने ये भी माना दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में जो मस्जिद गिराई गई वो भी गैर कानूनी थी। ये मानते हुए भी सुप्रीम कोर्ट ने शांति के नाम पर वो जगह हिंदुओं को दे दी। लेकिन उसी जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने लिखा था कि आज़ादी के पहले किसने क्या किया, इतिहास में किसने क्या किया, अब वो गड़े मुर्दे निकालने की ज़रूरत नहीं है। जब आज़ादी हमने प्राप्त की है तो उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हमें एक नए भारत का रचना की है और उसके पहले किसने क्या किया ये सारे मुद्दे अभी बंद होने चाहिए। इसी के तहत उन्नीस सौ इक्यानवे में संसद ने एक कानून बनाया था। उस कानून में लिखा गया था साफ तौर पे कि किसी भी धर्म का धर्मस्थल, चाहे वो हिंदू का हो, मुसलमान का हो, जैन का हो, सिख का हो, वो उन्नीस सौ सैंतालीस में जिस स्थिति में था वो वैसे ही रहेगा। उसके उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले वो क्या था, कैसे था, वो गड़े मुर्दे अभी नहीं उखाड़े जाएंगे। और उन्होंने कहा कि ये उन्नीस सौ इक्यानवे का जो कानून है वो देश के संविधान की आत्मा का कानून है, वो सेकुलरिज्म का कानून है, वो भारत के संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को दिखाता है, वो बहुत महत्वपूर्ण कानून है और अब babri masjid के बाद कोई दूसरा मुद्दा नहीं उठना चाहिए। लेकिन फिर भी लगातार कोशिश हो रही है। जिस तरह से उस वक्त ही कहा गया था अयोध्या तो झांकी है, kashi mathura baki hai, और उसके बाद ये भी नारा दिया गया था सिर्फ हमारे तीन मंदिरों की बात नहीं है, हजारों ऐसे मंदिरों की बात है। इसका मतलब ये साफ हो जाता है कि मंदिर के नाम पर, मस्जिद के नाम पर अब इस देश में कभी ना रुकने वाला नफरत का एक अभियान चलाने की कोशिश की जा रही है ताकि इस देश में कहीं पे भी कभी भी शांति ना रहे। इसी नफरत को आगे बढ़ाते हुए kashi vishwanath mandir और gyanvapi masjid का भी मुद्दा खड़ा किया गया। अब ये मुद्दा भी निकालकर एक केस varanasi के सिविल कोर्ट में दाखिल किया गया और वहाँ पर जज ने ऑर्डर दिया है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे किया जाना चाहिए उस मस्जिद का कि वहाँ पर मंदिर था या नहीं। अब आज़ादी के इतने साल बाद दो हज़ार उन्नीस में ये केस दायर किया, जबकि उन्नीस सौ का कानून साफ तौर पे कहता है कि आज़ादी के पहले किसने क्या किया था वो सब गड़े मुर्दों को वापस नहीं लाना है। फिर भी ये केस दायर किया गया और उसमें इस तरह का ऑर्डर दिया गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने भी अयोध्या के केस में ये साफ तौर पे किया कहा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे का कानून वो भारत के बेसिक स्ट्रक्चर का कानून है, वो सेकुलरिज्म का कानून है और वो देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। भी सुप्रीम कोर्ट का ऐसा ऑर्डर होते हुए भी एक सिविल अदालत, एक निचले स्तर की अदालत varanasi में इस तरह का फैसला देती है। और दूसरी तरफ कुछ लोग उन्नीस सौ इक्यानवे के कानून को निरस्त करने के लिए और वो संविधान के खिलाफ है ऐसा बताकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की जाती है। उस याचिका पर अभी नोटिस जारी की गई है। तो सवाल उठता है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी याचिका तुरंत खारिज करने की बजाय उस पर नोटिस क्यों निकाली और एक निचली अदालत सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर होते हुए भी कानून के खिलाफ जाकर एक सर्वे का ऑर्डर देता है। अब के देश के लोगों को ही ये फैसला करना है कि क्या वो hindu muslim hindu muslim के नाम पर नेता लड़ाते रहेंगे और हम उसी नाम पर लड़ते रहेंगे। और भारत में अभी कोरोना की स्थिति है, भारत में बेरोज़गारी है, भारत में महिलाओं की स्थिति खराब है, भारत में दलितों की स्थिति खराब है, भारत में कई समस्याओं से ग्रस्त है और उस समय इस तरह के मुद्दे निकालकर राजनेता तो अपनी रोटियां सेक रहे हैं, कुछ लोगों को सत्ता तो मिल जाएगी, लेकिन क्या इस भारत के आम नागरिक को उससे कुछ फ़ायदा होने वाला है? अब हम कब तक लड़ते रहेंगे और कब तक हम गड़े मुर्दे उठाकर एक दूसरे से नफ़रत के खेल में शामिल होंगे? ऐसी जो भी नफ़रत फैलाने की के काम किए जा रहे हैं, नफ़रत फैलाने की योजनाएं बनाई जा रही है, हमें आपस में डिवाइड करने का, हमारे में भेद निर्माण करने की कोशिश की जा रही है, उसका हमें विरोध करना चाहिए, चाहे हम किसी भी जाति या धर्म के लोग हों। और हमने जो संविधान हासिल किया है, भारत का जो संविधान है और भारत ने जो आज़ादी हासिल की है उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद के हम मुद्दों पर बात करें, न कि सदियों पुरानी कोई बात को लेकर उसमें किसने किस पर अत्याचार किया था वो बात को लेकर आज हम भारतवासियों से नफ़रत करें, इस तरह का नहीं होना चाहिए। आपको ये video कैसा लगा आप ज़रूर बताइए, अपनी राय नीचे कमेंट कॉलम में ज़रूर लिखिए। gyanvapi masjid को गिराकर वहाँ पर मंदिर बना देना चाहिए या फिर मस्जिद को इसी तरह से रहने देना चाहिए, ये मुद्दे मंदिर मस्जिद के लगातार चलते रहने चाहिए। और gyanvapi masjid के बाद दूसरी मस्जिदों को भी चुन चुन कर ये मुद्दा निकालना चाहिए और इसी तरह से इस नफ़रत को आगे बढ़ाते रहना चाहिए। और देखते रहिए janta Ka Aaina। सब्सक्राइब नहीं किया है तो janta Ka Aaina सब्सक्राइब कीजिए और ये video आपको सही लगा तो आप इसे शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।